मद्धिक प्रदिश में आरक्षर नियमों के विवाद के बीच बड़ा फैसला आया है यहां MPPSC 2019 की परिक्षान ने रस्त कर दी गई है MPPSC की प्रारंबिक और मुख्य दोनों परिक्षाएं रद्ध हो गई है इस पर जौलपुर हाई कोट ने अपना फैसला सुनाया है यानि कि इन दोनों परिक्ष्णों का रिजल्ट कैंसिल हो गया है बता दे इसमें खुल 330 पत थे इसमें SGM DSP जैसे प्रमुक पत भी शामिल थे बता दे विवादित नियमों के तहट PSC ने परणाम जारी किये थे पहले आरक्षी द्वर्ग के प्रतिभवान च्छात्रों को सामान निश्रणी में शामिल ना करने का नियम था जिस पर जोल्पुर हाई कोर्ट में PSC और सरकार के इस फैसले को चुनाती दी गई थी सरकार 17 फरवरी 2020 को संशोधित नियम लाई थी आरोप था कि विवादित नियमों के तहट PSC ने परणाम जारी किये थे आरक्षी द्वर्ग में जवाब देते हुए विवादित नियमों को वापस लेने की अपील की थी इसके बाद भी 31 दिसंबर 2020 को PSC 2019 मेंस के परिणाम विवादित नियमों के तहट जारी कर दिये गए थे हाई कोट ने पुराने नियमों के तहट पुना रिजर्ट जारी करने का आदेश दिया है कई आचुकाय अभ्यार्थियों द्वारा दायर की गई थी जिन्होंने विवादित नियमों के तहट जारी किये गए MPPSC 2019 के प्रारंबिक और मुक्य परिक्षा परिणामों को चुनाती दी थी सरकार ने आरक्षण अदिनियम में संशोधन करते हुए जनवरी 2020 में एक नया अदिनियम बनाया था जिसके मुताबिक आरक्षित श्रेणी के मेरिटोरियस याने प्रतिभवान चात्र चात्राओं को अनारक्षित श्रेणी की मेरिट सुची में शामिल ना करने का नियम बना दिया गया था याचिका करताओं ने इस अदिनियम को अवैधानी घोशित करने और परिक्षा परिणाम को निरस्त करने की मांग इन याचिक दी और मुख्य परिक्षा परणामों को भी चुनाती दी थी बीते दिनों सभी याचिकाओं पर हाई कोट ने लंबी सुनवाई करते हुए फेसला सुरक्षित कर लिया था जो आज चारी किया गया है बहराल कनीमत रही MPPSC 2019 से जुड़े इस पूरे विवात में किसी भी प्रत के लिए बैल आइकन दबाना ना भूले